Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम सेवनटीन ऑफ सितंबर 2020 के news articles and the editorials of The Indian Express देखेंगे। And before starting the discussion please do like, share and subscribe to our channel and press the bell icon. तो आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर एंड सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें, ठीक है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहली जो न्यूज़ है तो ये एन एक्सप्रेस इन्वेस्टिगेशन का पार्ट फोर है कि फाइनली जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने सेटअप किया है under cyber security head to probe China's watching, ठीक है। तो चाइना की जो कंपनी है जेनजुआ डेटा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या जेनहुआ डेटा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जो 2018 में रजिस्टर्ड की गई थी और इसके नेशन वाइड जो थे 20 से ज़्यादा जो प्रोसेसिंग सेंटर्स थे, तो ये हमारे साथ साथ पूरे वर्ल्ड में काफ़ी सारे जो प्रोमिनेंट पोस्ट पे जो हैं लीडर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, मीडिया के जो फेमस जो फेसेस हैं, तो उनको ये वॉच लिस्ट पे इन्होंने रखा है। एक फैमिली ट्री भी बिल्ड किया है, ठीक है, जिसमें इनके मतलब पूरा रिलेशंस में कौन-कौन है, कौन इनको फॉलो करता है, कौन लाइक और कौन वीडियो को मतलब कमेंट करता है, तो ये सारी चीज़ें भी उसमें हैं। तो ये जो इंडियन एक्सप्रेस के साथ साथ जो भी इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसियां थी, तो उन्होंने मतलब जो जर्नलिज्म से रिलेटेड, तो उन्होंने अपने बिग डेटा टूल्स का यूज़ करके ये इनके जो ऑपरेशंस थे, इनके जुड़े जो मेटा डाटा था, तो उसको इन्वेस्टिगेट किया। तो तब जाके ये इन्फॉर्मेशन मिली कि एक जो ओ के I D B होता है, यानी कि ओवरसीज़ की इंफॉर्मेशन डेटाबेस, ठीक है, तो उसमें ये सारी इन्फॉर्मेशन क्या है, अपलोडेड है, मतलब सब चीज़ें। उसके बाद नाइन्थ ऑफ सितंबर को इस साइट को बंद भी मतलब इन्होंने बंद कर दिया गया था। और इन्होंने ये बोला था कि ये जो है हाइब्रिड वॉर को स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब हाइब्रिड वॉर कैसे कि जो भी है मतलब धीरे धीरे करके क्या करना, स्लो इंक्रोचमेंट है ना, एक तरह से तो मिलिट्री के इंक्रोचमेंट हो रहा है, लेकिन वहाँ पे हमें रिस्पॉन्स पता होता है कि किस तरह से हमें वहाँ पे रिस्पॉन्ड करना है। जैसे लद्दाख में LAC में जो टेंशन हो रही है अभी, लेकिन जब ये वाली चीज़ें होती हैं, ठीक है, ये जो वॉरफेयर होता है, पहले इकोनॉमिक वॉरफेयर, फिर साइबर अटैक होते हैं, फिर स्लो इंक्रोचमेंट करके ये हाइब्रिड वॉरफेयर यानी कि इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में ये क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो इन टूल्स को क्या बोल रहे हैं, इंफॉर्मेशन पोल्यूशन और परसेप्शन जो प्रोपागेंडा है वो भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी और काफ़ी ज़्यादा मतलब अब, अब जो मेन जो चीज़ है यहाँ पे ये है कि जो कमेटी सेटअप की गई है इस चीज़ को ही एड्रेस करने के लिए, तो वो किस में की गई, सेटअप एन एक्सपर्ट कमेटी, ठीक है, under the national cyber security coordinator, under the national cyber security coordinator, तो इनके अंडर में की गई है। अब कौन इसको हेड कर रहा है, इसको जो हेड करेंगे committee led by lieutenant general retired Rajesh Pant, ठीक है। ये India's chief coordinator on cyber security हैं, will evaluate the implications, ठीक है, of the digital surveillance by China. तो ये करेंगे, इनका नाम याद रखना, Rajesh Pant, lieutenant general retired हैं India chief coordinator on cyber security, ठीक है। अब ये जो है एन सी एस सी, ठीक है, एन सी एस सी के बारे में बता देती हूँ। एन सी एस सी को 2014 में, 2013 में ये लाया था, फाइनली 2014 से इसने काम करना स्टार्ट किया था, ठीक है। अब ये पी एम ओ के द्वारा लाया गया था, पी एम ओ, ठीक है, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है उनके द्वारा। तो यहाँ पे जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत ही आता है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स गृह मंत्रालय के अंतर्गत। और जो भी जितने भी एन एस ए ऑफिस है वो जो डिफरेंट एजेंसी होती हैं, तो वो जो जितना भी हमारी जो नेशनल इंपॉर्टेंस से रिलेटेड जो हमारी सिक्योरिटी जो मैटर्स हैं, तो वो उन एजेंसियों के साथ क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है। साइबर अटैक इन्वेस्टिगेशन करना, ये सारी चीज़ें करना। तो ये थी इंपॉर्टेंट न्यूज़। यहाँ पे है foreign secretary NITI CEO on list, Facebook bans Xinhua data, ठीक है। तो एटलीस्ट 200 influencers including scholars, researchers, think tank and media organisations and 40 serving and retired Indian foreign services, ठीक है, आई एफ एस जो ऑफिसर हैं जो की डिप्लोमेटिक पोजीशंस पे हैं, ओवरसी की इंफॉर्मेशन डेटाबेस ओ के I D पे वो लिस्टेड हैं, ठीक है। जो चाइनीज़ फर्म है जेनुआ डेटा, उन्होंने इनको क्या किया है, लिस्टेड किया हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। No ground lost in Depsang but India hasn't accessed large part of fifteen for fifteen years, ठीक है। तो हमने पंद्रह सालों से जो है काफ़ी जो लार्ज पार्ट है देपसांग रीजन का, तो वो एक्सेस नहीं किया है। ये हमारे इंडियन जो ऑफिसर हैं उनका ऐसा कहना है, ठीक है। Indian patrolling points in area blocked since April, army step up present on alert foil यानी ingress attempt elsewhere along LAC. तो मतलब हम इस वजह से नहीं कर रहे क्योंकि हम ज़्यादा और डिस्प्यूट नहीं चाहते हैं, और हमें जो पेट्रोलिंग पॉइंट थर्टीन और टेन है तो वहाँ पे जो इंडिया का एक्सेस है वो चाइना ने पूरी तरह से मतलब वहाँ से बंद कर दिया है ना। And the Chinese denial of access, Indian troops trying to reach their traditional patrolling points, लेकिन क्या है अभी जिस सिचुएशन है प्रेजेंट स्टैंड ऑफ को देखते हुए थोड़ा नहीं कर रहे हैं, because in the midst of mountainous terrain. अब यहाँ पे जो है देपसांग प्लेस की जो सिग्निफिकेंस है वो बताई गई है, ठीक है। देपसांग जो प्लेन्स है वो सिग्निफिकेंट इसलिए ही नहीं है कि वो तीस किलोमीटर जो है साउथ ईस्ट है, स्ट्रेटेजी स्ट्रेटेजिकली जो इम्पोर्टेंट हमारी जो डी बी ओ रोड है, दौलत बेगी ओल्डी रोड, ठीक है, काराकोरम पास के पास में जो है इन द नॉर्थ। लेकिन ये इसलिए भी देपसांग रीजन इम्पोर्टेंस हो जाता है क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये हमको ऑफर करता है एक फ्लैट सरफेस, ठीक है, फ्लैट सरफेस ऑफर करता है which can be used by either of the two countries to launch a military offensive similar to the Spanggur gap and the Chushul sub sector, ठीक है। अब यहाँ पे बॉटल नेक का भी नाम सुना होगा, ये भी एक रॉकी आउटक्रॉप है जो प्रोवाइड करता है देपसांग प्लेस में पूरी कनेक्टिविटी, और सेवन किलोमीटर ईस्ट है जो Bertschi where there Indian army has a base, ठीक है। जो ये जो बर्ड्स है lies in the Dabuk Shyok Daulat Begi Oldi road and the track going east from Birds forks into two at bottle neck, ठीक है। तो इसको इसलिए वाई जंक्शन भी बोला जाता है।
और जो ट्रैक है ये नॉर्थ में जो राखी नाला है वहाँ से जाता हुआ ये जो पेट्रोलिंग पॉइंट टेन है वहाँ पे जाता है, while the track south east goes towards patrolling point thirteen along G one G one नाला, ठीक है। तो ये दो ये भी आ गए हैं, ठीक है, तो ये भी आप देख लो location. What's also significant is that the Depsang Plains, where the line of patrolling lies considerably beyond its perception of the LAC, India has not been able to reach the LAC in the last 15 years. तो हम इन the last 15 years तक हम इसको मतलब LAC को यहाँ पे हमने नहीं देखा है। बाकी तो ये सारे हमको पता ही है कि जो चाइनीज़ ट्रूप्स हैं अभी भी वो वहाँ पे इंडियन साइड ऑफ LAC में उनकी प्रेजेंस है। कुछ ट्रूप्स अभी भी हैं, जैसे पेट्रोलिंग पॉइंट 15 है, इसको क्या बोला जाता था, हॉट स्प्रिंग्स, ठीक है, patrolling point 15 in the area called Hot Springs and patrolling point 17 A इसको गोगरा पोस्ट है ना। और पेंगोंग सो के नॉर्थ बैंक में Chinese troops never vacated the finger four ridge line, ठीक है। यहाँ से थोड़ा बहुत हटे वो गोगरा पोस्ट से और हॉट स्प्रिंग से, लेकिन वो जो फिंगर फोर की जो रिज लाइन है वहाँ से उन्होंने कभी भी वो वेकेट नहीं हुए उनके ट्रूप। और are less than 500 metres away from Indian troops where the ridge meets finger three, ठीक है। तो यही इसमें इंपॉर्टेंट था। Government sets up an expert group, तो इसका बस नाम याद रखना, ठीक है, जो एक्सपर्ट ग्रुप है वो कौन हेड उसे कर रहा है, ठीक है, तो यही इंपॉर्टेंट था इसमें। नेक्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पे, UP's first detention centre for illegal foreigner set set to open in Ghaziabad, ठीक है। तो यूपी का पहला डिटेंशन सेंटर अगर पूछा जाता है कहाँ पे जो लीगल फॉरेनर्स के लिए होगा, वो गाज़ियाबाद में है। ये गाज़ियाबाद में ये स्टूडेंट का हॉस्टल था, ठीक है, नंदग्राम हॉस्टल, तो इसको कन्वर्ट कर दिया गया है इनटू द डिटेंशन सेंटर, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। और doctor Ambedkar hostel for S C S T students was built between 2010 to 11 during Mayawati tenure as C M, ठीक है, तो तब ये था। और हॉस्टल जो है दिल्ली मेरठ हाईवे जो राजकीय इंटर कॉलेज है उसके थोड़ा सा ही साइड में है, ठीक है। स्टूडेंट जो थे वेस्टर्न यूपी से यहाँ पे आते थे, तो इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे गाजियाबाद में ये फर्स्ट डिटेंशन सेंटर है। बाकी जो इंपॉर्टेंट क्या है, the maximum number of detention centre, ठीक है, वो कितने हैं, छः है, कहाँ पे है, असम में है, ठीक है, असम में है। And this centre have been built in accordance with M H S guidelines, ठीक है। तो एम एच ए की गाइडलाइंस मतलब जिन जो भी जो वीज़ा जिनका मतलब वीज़ा से रिलेटेड जो नॉर्म्स हैं, ठीक है, वो फुलफिल नहीं कर रहे हैं वो, तो उनको क्या किया जाएगा, इन डिटेंशन सेंटर में डाला जाएगा, ठीक है। तो दो गाइडलाइंस हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा कि जो एक तो वॉयलेट करते हैं पासपोर्ट्स के रूल्स को, एंट्री इनटू इंडिया एक्ट 1987 बहुत इंपॉर्टेंट है, 1987 का क्या है, passport entry into India act 1987। दूसरा है फॉरेनर्स एक्ट 1946, ठीक है, फॉरेनर्स एक्ट 1946। अब 2012 में जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने ऑब्जर्व किया था कि कोई भी जो फॉरेन नेशनल है who have completed their sentence for violation be shifted to detention centre, ठीक है। तो उनको जब तक वो डिपोर्ट, डिपोर्ट नहीं करने मतलब डिपोर्टेशन का टाइम नहीं होता है तो तब तक वो यहाँ पे रहेंगे, ठीक है, डिटेंशन सेंटर में। तो ये याद रखना। Delhi metro's phase Four to get silver line, ठीक है। तो ये silver line will be the colour code of Delhi metro, जो तुगलकाबाद से और जो एरो सिटी है तो उसको लाइन टेन बोला जाएगा और ये लाइन क्या होगी, सिल्वर लाइन होगी। तो आपको ये लाइंस भी पता होनी चाहिए कि ब्लू लाइन किसे बोला जाता है, सिल्वर लाइन किसे बोला जाता है, कि कोई भी आपसे पूछे कि ये ब्लू लाइन पे पड़ता है या किस पे पड़ता है ना, तो बता सको। तो जैसे जो मजलिस पार्क से लेके और जो मौजपुर है तो वो उसको बोला जाता है लाइन सेवन, ठीक है, लाइन सेवन बोला जाता है और ये पिंक लाइन है, ठीक है। मजलिस पार्क वाली रखना जब भी जब दिल्ली में मेट्रो में ट्रैवल करेंगे तो ये पिंक लाइन होती है। और जो जो जनकपुरी वेस्ट है, ठीक है, पिंक लाइन का जो एक्सटेंशन है वो जनकपुरी वेस्ट से आर के आश्रम तक भी है, इसको लाइन एट बोला जाता है, लाइन एट बोला जाता है, ठीक है, लाइन एट इसको बोलते हैं फिर मैजेंटा लाइन, ठीक है, मैजेंटा लाइन। तो ये भी पता होने चाहिए हमको थोड़े बहुत। Then uh, 3005 UAPA cases in 2016-18, only 27% has charge sheet, government tells Rajya Sabha, ठीक है। तो अभी जो है गवर्नमेंट जो पार्लियामेंट में राज्यसभा में ये अपनी रिपोर्ट दी कि जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट है उसके जो केसेस हैं, बहुत ज़्यादा केसेस इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है 2016 से, लेकिन जो चार्जशीट है, ठीक है, चार्ज शीटिंग हैज़ बीन पुअर, तो चार्ज शीटिंग पुअर है ये बोल रहे हैं क्योंकि ट्वेंटी सेवन परसेंट पे ही चार्जशीट हो हुई है ना, इन्वेस्टिगेशन जो कंप्लीट हुई है किस पे हुई है, केवल ट्वेंटी सेवन परसेंट पे ही हुई है और एट ट्वेंटी वन केसेस फाइल किए गए हैं। एंड 2016 2018 में जो एंटी टेरर लॉ है ये इसलिए डिफ़िकल्ट हो जाता है, इससे मतलब जो एक्यूज्ड है उसको बेल मिलना इसलिए डिफ़िकल्ट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी जो प्रोविज़न है इसके वो स्ट्रिक्ट प्रोविज़न है यूएपीए के, है ना, कि आपको क्या अगर आपको सस्पेक्शन मतलब थोड़ा सा भी सस्पिशियस एक्टिविटी दिख रही है तो आपको अरेस्ट किया जाएगा और एक इंडिविजुअल को भी मतलब क्या कर सकते हैं आप, टेररिस्ट घोषित कर सकते हैं ना, पहले ऑर्गेनाइजेशन को ही होता था। 1987 का ये बिल था, इसको ही क्या किया गया था 2018 में अमेंड किया गया था, ठीक है। UAPA find it difficult to get bail with delayed probe continue to languish in jails, ठीक है, तो ये है। और एनएसए के तहत भी जो है ये बोल रहे हैं कि सिक्स नाइन्टी सेवन पीपल ही डिटेन किए गए थे, ऑफ हुम फोर हंड्रेड सिक्स रिलीज, ठीक है, चार सौ छः लोगों को जो है रिलीज भी कर दिया गया था, तो ये चीज़ बोला गया national security act. Then next news, Lok Sabha passes bill to bring cooperative banks under RBI supervision, ठीक है। तो अभी लोकसभा जो है बिल पास कर रही है, अभी आपको बताया ना पार्लियामेंट का सेशन मानसून सेशन ये डिलेड शुरू हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन आवर्स नहीं है, जीरो आवर को लिमिटेड कर दिया गया है, है ना। और लोकसभा ने वेनसडे को यहाँ पे जो बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट बिल था, ठीक है, तो अपोजिशन ने इसको काफ़ी ज़्यादा अपोज भी किया था। उन्होंने बोला कि ये क्या है, ये असॉल्ट है on federal structure and would destroy the cooperative banking sector, ठीक है। तो इसमें जब ये एक्ट बन जाएंगे ना तो तब हम इनको डिटेल में एक बार डिस्कस करेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत फैमिलियरिटी रहनी चाहिए कि क्या-क्या चल रहा है, तो बाद में रिवाइज करने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें जो चेंजेस होंगे वो क्या होंगे, जो कोऑपरेटिव बैंक होगा तो वो प्रायर अप्रूवल दे सकेगा of the RBI, okay, may Also issue equity share issue कर सकता है, प्रेफरेंस शेयर्स और special shares to its member और to any other person residing within its area of operation by way of public issue or private placement. They can also issue unsecured debentures or bonds with maturity of not less than 10 years. ठीक है, तो ये इसके प्रोविज़न होंगे। यहाँ पे जो दूसरा था, लोग राज्यसभा में भी जो था बिल पास हुआ है according national importance status to Jamnagar Ayurveda institute. ठीक है, तो अपोजिशन ने यहाँ पे इसको अपोज तो नहीं किया, बस ये क्वेश्चन पूछा कि गुजरात को ही क्यों स्पेसिफिकली यहाँ पे सेलेक्ट किया गया इन पर्टिकुलर, बाकी केरला में ऑलरेडी है आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूट, तो वहाँ पे क्यों नहीं किया गया है ना। तो ये बोला गया है कि जो ये गुजरात वाले हैं, ठीक है, institute of post graduate teaching and research in Ayurveda and Gulab Kunvarba Ayurveda Mahavidyalaya and institute of Ayurveda pharmaceutical sciences, ये क्योंकि इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ट्रेडिशनली यहाँ पे है। इंस्टीट्यूट अंडर कैटेगरी इस्टेब्लिश 1956 और ये बायस डिसीजन नहीं है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंस नेशनल इंपॉर्टेंस के इंस्टीट्यूशन है, तो यहाँ पे यही है, लोकसभा में ऑलरेडी पास हो गया था। Museum names changed, Agra officials hunt for Shivaji link. ठीक है, तो यहाँ पे जो योगी आदित्यनाथ है उत्तर प्रदेश के सीएम, तो उन्होंने क्या किया है, ये नेम चेंज किया है, अनाउंसमेंट उन्होंने किया है कि ये नेम चेंज होगा और जो न्यू उत्तर प्रदेश है वहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं है for symbols of mindset of slavery, है ना। The change of name from Mughal museum to Chhatrapati Shivaji Maharaj museum, तो ये मुगल म्यूजियम की जगह पे क्या कर दिया गया, छत्रपति शिवाजी महाराज म्यूजियम इसको करेंगे फर्दर। तो ये जो ताजमहल के अराउंड में जो प्रोजेक्ट है उसमें भी डिलेड हो सकता है। नेक्स्ट जो न्यूज़ है, ये वाला जो आर्टिकल है pre two thousand twelve thousand years government re ups panel to study Indian culture. ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। पैनल मेंबर्स ने बोला है कि वो क्या करेंगे, कमेटी को मैंडेट देंगे to quell misconception created by western scholars. ठीक है, तो वेस्टर्न स्कॉलर्स ने कुछ कुछ बातें कही हैं तो वो इस मिसकंसेप्शन को हटाएंगे और इसके लिए एक सिक्सटीन मेंबर कमेटी जो 2016 में थी, जिसमें के एन दीक्षित थे chairman of Indian archaeological society, R R S Bisht, तो ये सब चीज़ें होंगे। और ये क्या बोल रहे हैं कि जो फाइंडिंग्स है Rakhigarhi हरियाणा एग्जीक्यूशन में, उसमें ये हेल्पफुल, मतलब उसको ये क्या करेंगे, स्टडी करेंगे और बताएंगे। जैसे कि जो थ्योरी ऑफ आर्यन इन्वेजन है ना, stands debunked in the light of 2019 Rakhigarhi DNA report under Vasant Shinde's Pune Deccan College, which points to the continuity of Indian culture since 4500 years, कि कब से इंडियन कल्चर की शुरुआत हुई है, है ना। क्योंकि बहुत सारे जो आ, बोला गया था कि सबसे पहला जो ह्यूमन बीइंग था वो अफ्रीका का था और वो इंडिया रीजन में आया सिक्सटी फाइव थाउजेंड ईयर्स पहले, है ना। तो जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है was created by a mix population of them and West Asian migrants who reached India around nine thousand years ago. तो जो आर्यन है वो बिलीव करते हैं कि वो कब अराइव हुए थे, यहाँ पे कब आए थे, फोर थाउजेंड और थ्री थाउजेंड ईयर्स अगो, है ना। तो ये सेंट्रल जो एशियन स्टेप रीजन है तो यहाँ से ये बोला गया था। अब यहाँ पे एक बार Rakhigarhi, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है हड़प्पन साइट, तो उसके बारे में देख लेते हैं, है ना।
About Rakhigarhi, Rakhigarhi is in Haryana. पहली बात तो ये पता होना चाहिए राखीगढ़ी कहाँ पे, हरियाणा में है। और ये आर्कियोलॉजिकल हॉटस्पॉट बन गया है when Amarendra Nath former director है जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, undertook excavation at the site in 1997। Okay, और एएसआई की टीम ने यहाँ पे अनअर्थ किया एक fire altar, parts of city wall, drainage structure as well as a hoard of semi precious beads. And villagers subsequently begin to see the significance of terracotta shards that littered Rakhigarhi. और 5000 साल पहले पुरानी साइट है, ठीक है, जो यहाँ पे कंटिन्यूटी दिखाती है जो हड़प्पन एज की आज भी। The village also has havelis that are a couple of hundred years ago, ठीक है, तो हवेलीज वगैरह भी यहाँ पे हैं। एंड जो साइट है ये लोकेटेड है कहाँ पे, सरस्वती रिवर प्लेन के पास में, some 27 kilometre from seasonal Ghaggar river. और मई 2012 में जो ग्लोबल हेरिटेज फंड है इन्होंने राखीगढ़ी को one of the 10 most endangered heritage site in Asia declare कर दिया गया था, ठीक है, one of the 10 most endangered heritage site in India, ठीक है। तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो सिटीज़ है ये आप यहाँ पे देख सकते हो, है ना, ये रवि, लूनी और यहाँ पे जो है ये सारी जो है साइट्स हैं, ठीक है। यहाँ पे ये राखीगढ़ी भी देख लो, ये राखीगढ़ी, ठीक है, राखीगढ़ी है। ये कालीबंगन है, ठीक है, कालीबंगन पता ही होगा कहाँ पे, राजस्थान में, ठीक है। और बाकी तो वो पाकिस्तान में आपको पता है मोहनजोदड़ो, और जो हड़प्पा है मोहनजोदाड़ो के साथ साथ हड़प्पा वो कहाँ पे, पाकिस्तान में, ठीक है, ये है। नेक्स्ट जो है वो देख लेते हैं। तो ये जो आर्टिकल है सॉरी your lordship, तो ये अभी जो सुदर्शन टीवी पे जो टेलीकास्ट होने वाला था बिंदास बोल, उसको बोल सकते हैं कि स्पीक केयरलेसली, है ना, तो उस पर अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रिक्टली मतलब गाइडलाइंस दी हैं कि उसको नहीं टेलीकास्ट किया जाना चाहिए। और ये बोला गया है कि जो शो है ये विलीफाई करता है, it vilifies Muslim but priorre restraint sets a dangerous precedent when dissent is being criminalised and courts are fumbling. तो इसमें जो बेंच थी, तीन जजेस की बेंच थी, D Y Chandrachud, Indu Malhotra and K M Joseph, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, सुदर्शन टीवी के जो हेडमैन है सुरेश चौहान के, इन्होंने इसको बताया ऑफुल शो, है ना, और promoted online with upscjihad, the show vilifies Muslim accusing them of a campaign to infiltrate the bureaucracy and undermines the Union Public Service Commission, है ना। एक तो ये यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन पे भी जो संस्था है इसको भी मतलब इसकी जो ऑथेंटिसिटी है उसको भी अंडरमाइन कर रहा है, और साथ में जो एक कैंपेन है, है ना, कि ब्यूरोक्रेसी में क्या कर रहे हैं, Muslims इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं, है ना, तो उसको भी ये बता रहा है। तो ये ऑफुल शो है, wanton disregard of the truth, और ये हेटफुल प्रोपेगेंडा ये चलाया जा रहा है, specially when Sudarshan TV is not alone. तो ये भी सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इसमें मतलब इन सब चीज़ों में सुदर्शन टीवी ही अकेला नहीं है इन दिस शेमफुल कॉर्नर, बल्कि जब से जो सी सी ए ए है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, और जो एन आर सी के जो प्रोटेस्ट हो रहे थे, और उसके बाद फिर कोविड नाइन्टीन के जो शुरुआती दिन थे, है ना, तो उस टाइम पे भी आपने देखा होगा कि हमारी टीवी चैनल्स ने जो था बहुत ही इस तरह की जो चीज़ें थी कि लोगों का मतलब ब्रेन जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाए, है ना। तो उस तरह की चीज़ें यहाँ पे दिखाई गई थी। और जैसे कोविड नाइन्टीन में भी उन्होंने कोविड नाइन्टीन की फास्ट वन हंड्रेड, मतलब एक मिनट में आप वन हंड्रेड न्यूज़ सुनो, तो वो कोविड बुलेटिन ही बना दिए थे। तो इस तरह की भी चीज़ें बहुत ही अजीब तरह की चीज़ें हो रही थी, फेक न्यूज़ थी। और TV news channel revealed as an inglorious orgy of partisan deception, vilification and rumour mongering, ठीक है। तो ये मतलब न्यूज़ चैनल देखो आप और मैं तो हम we are reading the Hindu, TheIndianExpress, है ना, हम कोई भी न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ रहे हैं, लेकिन जो बहुत बड़ी मतलब चंक ऑफ पॉपुलेशन है वो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ती है, वो बस क्या देखते हैं, टेलीविज़न देखते हैं। तो यहाँ पे जो टेलीविज़न में जो दिखाया जाता है उसका जो मीडिया का स्टैंडर्ड है वो थोड़ा उसको स्टैंडर्डाइज करना ज़रूरी है, है ना। उसको, उसको वेरीफाई करना होगा, उसको देखना होगा कि क्या चीज़ टेलीकास्ट हो रही है, किस तरह से लोग क्या कर रहे हैं। एज सॉलिसिटर जनरल का ये कहना था तुषार मेहता का कि उन्होंने ये बोला कि किस एक्सटेंट तक हम मीडिया को रेगुलेट कर सकते हैं, है ना, और बाय अदर इंस्टीट्यूशन। अब ट्वेंटी एथ ऑफ अगस्त को क्या हुआ था, कोर्ट ने डिक्लाइन कर दिया था, rightly decline pre broadcast interlocutory injunction against the offending show, कि ये बंद किया जाए, इसको टेलीकास्ट नहीं किया जाएगा। लेकिन नाइन्थ ऑफ सितंबर ने सेंटर ने इसको परमिट कर दिया था कि ये, अ, जो है upscjihad है हैशटैग एपिसोड, ये टेलीकास्ट होना चाहिए, क्योंकि अभी ये क्या नहीं कर रहा है, प्रोग्राम कोड को वायलेट नहीं कर रहा है ना। जब ये टेलीकास्ट होगा और जब हम चेक करेंगे कि ये सच में वायलेट कर रहा है, इसमें मुस्लिमों के खिलाफ ऐसा ऐसा बोला गया है, तो उसके बाद हम इसको बंद करने का कुछ इनिशिएटिव लेंगे, है ना। तो यहाँ पे बेंच ने यही ऑब्जर्व किया that circumstances had changed and the drift tenor and content of the episode is to bring community into public hatred and disrepute which violates the code, है ना। तो ये हेटफुल मीम्स जो हैं ये काफ़ी ज़्यादा वाइल्ड फायर है across social media and promote even incite violence, तो ये नहीं होने चाहिए। यहाँ पे जो है, अ, मतलब, अ, मोटिवेटेड जो पार्टीज़ है would only have to file an objection in court for restraint to be claimed, है ना। तो ये सब चीज़ें नहीं दिखानी चाहिए, तो यही चीज़ इस पे बोला गया था। अब यहाँ पे जो है ये जो आर्टिकल है, अ, बेंड विद द विंड, ठीक है, बेंड विद द विंड जो है जहांगीर अजीज़ ने लिखा हुआ है। तो यहाँ पे बांग्लादेश की जो इकोनॉमी है उस पर ज़्यादा फोकस किया गया है। India should opt for income support so that pandemic does not turn into financial crisis, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे यही चीज़ बोली गई कि after riding the commodity boom of the 2000 जो इकोनॉमिक मैनेज मिसमैनेजमेंट था, है ना, उससे क्या हुआ, सीरीज ऑफ करप्शन स्कैंडल्स हुए, जिससे जो कंट्री थी वो इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल क्राइसिस में आ गई थी 2016, अ, 14 के टाइम पे, ठीक है, which ended the 14 years rule of the workers party, PT यहाँ पे बोलते हैं। तो उस पर ही ज़्यादा फोकस किया गया इन्होंने कि ब्राज़ील में क्या-क्या हुआ था, किस तरह से इकोनॉमी जो थी, अ, इस क्राइसिस में चले गया था इकोनॉमी वहाँ पे। और जो इसका क्रक्स आर्टिकल का वो यही है कि all the discussion about Brazil economy is to underscore a simple point. वो सिंपल पॉइंट क्या है कि देयर आर टाइम्स कि जो पॉलिसी है उसको क्या करना चाहिए, policy needs to lean against and times when it has to bend with the wind, है ना। और This is a time uh, to do the latter. It isn't the markets has been overly generous towards Brazil. In fact at present there is a palpable market. तो अभी जो है हमें जो बजट है मतलब इंडियन साइड में यहाँ पे क्या करना चाहिए कि मतलब जो फिस्कल पॉलिसी है, है ना, उसी को लेके जो डिबेट है वो लेकिन किस किस पे फोकस्ड है, वो फोकस्ड है डिमांड मैनेजमेंट को लेके, है ना। और इनकम सपोर्ट और other government spending can help only modestly compensating the collapse in private demand. तो केवल और केवल क्या अभी ठीक कर सकता है जो इनकम सपोर्ट है, ठीक है, और गवर्नमेंट की स्पेंडिंग है, वो ही इस करंट सिनेरियो को ठीक कर सकता है। और जो भी ये दैट्स पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम, तो यहाँ पे बस यही चीज़ बोला गया है कि ये जो पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम की वजह से ये प्रॉब्लम किसमें कन्वर्ट होती जा रही है, फाइनेंशियल क्राइसिस में कन्वर्ट होती जा रही है, है ना। और financial crisis turning into an economic shock because of damage balance sheet, तो बैलेंस शीट की वजह से इकोनॉमिक शॉक में चले गए। एज एम्पल इनकम जो मतलब एक इतनी इनकम चाहिए कि वो सपोर्ट कर सके हाउस होल्ड्स को, फर्म्स को, है ना। Now so that they recover, recovery is not hamstrung by excessively damage balance sheet, otherwise the pandemic can easily turn into financial crisis. तो वो किसमें हो सकता है कन्वर्ट, वित्तीय संकट में। यहाँ पे जो आर्टिकल है सैफरन एंड सेक्युलर, तो ये बहुत आर्टिकल इन पे आ चुके हैं स्वामी अग्निवेश पे, रिसेंटली इनकी डेथ हो गई थी। तो इनके जो है Swami Agnivesh commitment to plurality rationality within faith never wavered, ठीक है। तो इनके बारे में आप याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो थे रिमेंबर्ड किए जाएँगे, इनके जो एफर्ट्स थे बंधुआ मुक्ति मोर्चा इस्टेब्लिश इन 1981, ठीक है, 1981 में बंधुआ मुक्ति मोर्चा जो बाउंडेड मुक्ति मोर्चा है, बाउंडेड लेबर के को यहाँ से आज़ाद कराने 1981 में, तो यहाँ पे इन्होंने काम किया था, ठीक है। Bandhua Mukti Morcha versus Union of India judgement भी पास हुआ था यहाँ पे। तो इससे जो चाइल्ड लेबर था उसको अबॉलिश किया गया था। Further exploration of in the court on the deepening of constitutional right of most marginalise, ठीक है। और फिर ये जो पीस टॉक है, ठीक है, जो वहाँ पे छत्तीसगढ़ में जो माओसिस्ट थे 2010 में, तो उनके साथ भी गए थे। फिर यहाँ पे सलवा जुडोम मॉब के द्वारा इनको क्या कर दिया गया था, बैन भी कर दिया गया था। फिर सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने फाइल की थी प्ली, और फिर सलवा जुडोम जो थे उनको एक साल तक के लिए जजमेंट में बैन भी कर दिया गया था। एंड फॉर this saffron, जो ये सैफरन बोलते थे ना, सैफरन मतलब ये पहनते थे, तो robed modern day Swami, the colour of the robes he proudly sported. इनका ये मतलब था कि उसका मतलब ये है कि सेक्रीफाइस, प्योरिटी एंड कमिटमेंट, ठीक है। तो बस यही था इम्पोर्टेंट। नेक्स्ट जो आर्टिकल है आर लार्जर चाइना पिक्चर, तो ये इंपॉर्टेंट है। A new national strategy combining diplomatic and military means is needed to counter Beijing strategy to make India submits to its interest, ठीक है। तो राजा मेनन के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है, और राजा मेनन कौन है, फॉर्मर रियर एडमिरल है नेवी के, is author of a nuclear strategy for India, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने सबसे पहले लिखा है कि जो भी मतलब अभी जो गलवान रीजन में हो रहा है, जो फिंगर पोस्ट है देपसांग में, मई अर्ली जून में जो हुआ था, they had mustered close forty thousand troops and accompanying artillery and armour. तो ये बोल रहे हैं कि केवल फोर्टी थाउजेंड ही ट्रूप्स मतलब क्यों थे, maybe we will never know. लेकिन ये बोला गया कि चाइना की जो चाइना क्या बिलीव करता है वो Chinese exercise was a territorial snatch in Aksai Chin, है ना, which they believe is entirely theirs. तो जो वो पूरी तरह से बोलते हैं कि अक्साई चीन उनका ही है और इंडिया को वो क्या सिखा रहे हैं, लेसन सिखाएंगे। And to publish survey of India map showing the entire Aksai Chin is Indian territory. तो ये सारी कुछ मतलब कंट्रोवर्सी है हमारे और इंडिया के बीच, चाइना और इंडिया के बीच में। और दूसरी चीज़ ये है कि जो एक ये जो स्कूल है, ठीक है, to this school, this school thinking has many obvious flaw, मतलब दो स्कूल की यहाँ पे थिंकिंग उन्होंने बताई है इंटरप्रिटेशन। एक तो यही बताया कि चाइनीज़ जो एक्सरसाइज वो करते हैं वो टेरिटोरियल स्नैच करते हैं अक्साई चीन को, और वो हमेशा उसको एंटायरली उनका ही पार्ट बताते हैं। दूसरा ये बोला गया है कि chief one one is that four N S A have spend something like twenty interrupted years, है ना। तो चाइना से हमने बार बार पूछा कि उनकी जो व्हाट मतलब बीजिंग का क्या पॉइंट व्यू ऑफ पॉइंट है, पॉइंट ऑफ व्यू है कि Beijing think the international border lies to what is their version of LAC in Ladakh, तो क्या है। लेकिन हमको इसके आंसर मतलब नहीं मिले और ये कभी भी पब्लिक में इसको नहीं किया गया कि चाइना की साइड से क्या रिप्लाई आया, आया भी या नहीं। And this second school of thought in India believes that territory has nothing, ठीक है। तो सेकेंड स्कूल ऑफ थॉट जो इन इंडिया है तो वो हम क्या बिलीव करते हैं कि टेरिटरी का कुछ भी लेना देना नहीं है, केवल हम ये बिलीव करते हैं कि as China grows into perhaps the most powerful nation on earth overtaking the actual US GDP by 2030, कि यूएस से भी वो आगे अगर हो जाता है 2030 में तो Beijing will lay down the rules of world governance, है ना। तो बीजिंग क्या करेगा, ये वर्ल्ड गवर्नेंस के लिए रूल करेगा, लेकिन जो इंडिया का स्टैंड रहेगा in the way of Beijing desire to dominate Asia वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों? क्योंकि हम जो है we contest their entire southern border. अभी हम क्या कर रहे हैं, एक तरह से हम ही सदर्न बॉर्डर में एक इंडिया ही ऐसी पावर है जो चाइना को मतलब क्या कर रहा है, क्वेश्चन कर रहा है, चाइना को ठीक तरह से काम नहीं करने दे रहा है। क्यों? हमने उनका जो बी एन आर जो है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसको रिफ्यूज़ किया है, है ना। जो उनका एंटी चाइना मैरीटाइम, मतलब हमने एक क्या किया, क्वाड ग्रुपिंग के साथ हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, क्वाड ग्रुप जो है quadrilateral group, anti China maritime, maritime जो कोलेशन है वो बना रहे हैं, है ना। Compete with them for influence in South East Asia and Africa. और जो हमारा जो ताइवान को लेके मतलब अभी हमने स्टेटमेंट दी थी वो भी इम्पॉर्टेंट है, हांगकांग को लेके, and Xinjiang and move ever closer to the United States, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीज़ डिस्कस की गई है। और यहाँ पे मतलब मेन ये कि चाइना में जो है डेमोक्रेसी, अभी वो बोलते हैं कि हम ठीक है पीसफुल टॉक करेंगे, ये करेंगे, लेकिन जब उनकी विद इन कंट्री मतलब चाइना के जो कंट्री है उनके वहाँ के लोगों के लिए कुछ डेमोक्रेसी राइट्स नहीं है, ठीक है, वहाँ पे उन लोगों के।
क्या नहीं है, कुछ भी पॉलिटिकल थॉट मैच्योर नहीं है कि वो एक तरह से कुछ क्रूशियल क्रूशिबल जो है एनलाइटमेंट वो करें अपना। तो वो कभी भी Rousseau, Adam Smith, Descartes, Descartes, Locke, Kant और स्पिनोज़ा को नहीं पढ़ते जिन्होंने मतलब एक डेमोक्रेटिक सेक्युलर रिपब्लिक को इस्टेब्लिश किया था, है ना। तो इसलिए हमें भी उन पर ज़्यादा ऐसे बिलीव नहीं करना चाहिए। एंड दूसरा चीज़ ये कि China assumes hegemonic power after 2030, we are going to get an nasty surprise. Secularism, democracy and the rights of man, ठीक है, तो ये will not play part, will not play no part in China's foreign policy. तो यही चीज़ बोला गया है कि वहाँ पे सेक्युलरिज्म, डेमोक्रेसी और जो राइट्स ऑफ मैन है उसका कोई यूज़ नहीं है चाइना की पॉलिसी में, तो इसलिए इंटरनेशनल पॉलिसी में भी नहीं है, है ना। और बीजिंग जो है, चाहे वो अभी हमें जिनको सात दशक से ज़्यादा लग गए सेटअप करने में, एक वर्ल्ड ऑर्डर को एक इस्टेब्लिश करने में, तो उस वर्ल्ड ऑर्डर को पूरी तरह से ओवरटर्न कर सकता है, है ना। जितनी भी international financial trade, diplomatics, arm controls, nuclear agreement हुए हैं, तो उनको वो क्या कर सकता है, उसमें चेंजेस ला सकता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं। दूसरा ये कि that military strategy needs another article but it's but is best executed in the Indian Ocean, ठीक है। जो हमारा नेशनल गोल है is to concentrate on the creation of wealth and growing GDP, thereby limiting our defence budget, ठीक है। तो अब अगर हमारा मतलब ये कह रहे हैं कि हम अपने जो डिफेंस बजट है उसको लिमिट करके हम अपनी जीडीपी को आ, क्या करें, उसके क्रिएशन जो वेल्थ है और उसको ग्रो करें, है ना, तो ये भी सही नहीं है। हमको अपनी जो बेल्ट है उसको और टाइटन करना होगा। हमें अपनी जो गलवान इंसिडेंट हुआ था, है ना, क्योंकि वांग यी ने क्या बोला था उस टाइम पे, जो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर से, कि आप मतलब भूल जाओ जो भी टेरिटोरियल डिस्प्यूट हुआ, जो भी कंसंट्रेट मतलब जो टेरिटोरियल पे हाँ कुछ भी अटैक वटैक हुए तो उसको भूल जाओ और जो लार्जर पिक्चर है उस पर फोकस करो, है ना। लेकिन जो गंगा गलवान और पेंगोंग सो में हुआ तो उसमें हमें सच में ही मतलब वो लार्जर पिक्चर हम हमें देखनी चाहिए। और टैक्टिकल इन्फीरियरिटी है ना, कि मतलब जो क्या हमें कमी है उसको भी हमें देखना चाहिए, unless we develop some punitive capability which it seems could only be in the Indian Ocean. और जो कंपटीशन है चाइना के साथ, with China will not lead to war, है ना, लेकिन ये क्या होगा, it's a game of perceptions. What China wants is India acceptance of Beijing, कि मतलब चाइना ये नहीं चाहता है कि एक तरह से वॉर हो, वो ये चाहता है कि हम उन्हें एक्सेप्ट कर लें कि वो हमसे सुपीरियर हैं, है ना। और ये चाइना का ट्रेट है, उसका मतलब ये आदत ही है not to be confuse with the known rules of international diplomacy. तो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के ऐसे रूल्स में कंफ्यूज नहीं होना, केवल वो चाइना की ऐसी ही क्या है आक्रामकता है कि वो अपना जो है वर्चस्व करना चाहता है, सुपीरियरिटी और बाकी कंट्रीज़ की इन्फीरियरिटी, सभी कंट्रीज़ क्या है इन्फीरियर है चाइना से। मुबारक हो मोदी जी, तो मोदी जी का सेवेंटीथ बर्थडे है, ठीक है, तो यहाँ पे उन्हीं के बारे में बातचीत की गई है कि वो आ, मतलब एक टी स्टॉल चलाते थे, है ना, और उसके बाद से ये बन गए। तो hard work is, minister sir have told us that hard work is above Harvard, है ना, तो प्राइम मिनिस्टर ने हमको सिखाया है। Art was expression of life of for her.
तो ये जो है KAPILA VATSYAYAN, ठीक है, तो KAPILA VATSYAYAN की यहाँ पे डेथ हो गई है। तो इनके बारे में कुछ फैक्ट्स पता होने चाहिए कि ये फाउंडिंग डायरेक्टर हैं, रही थी of Indira Gandhi National Centre for the Arts, New Delhi. Vatsyayan was awarded the Padma Vibhushan in 2011, ठीक है, 2011 में पद्म विभूषण भी मिला था। राज्यसभा की MP, bureaucrat and she was instrumental in guiding policies that impacted Indian dance, ठीक है। तो इंडियन डांस अगर आपसे पूछे तो किस चीज़ में इन्वॉल्व थी ये KAPILA VATSYAYAN, ये थी कथक में, लेकिन इन्होंने बाद में क्या सीखा था, मणिपुरी भी सीखा था और दूसरा जो डांस था वो कौन सा था, उड़ीसी भी सीखा था, ठीक है। यहाँ पे हमको पता चल जाता है मतलब कौन-कौन से किस डांस से रिलेटेड है, जैसे भरतनाट्यम डांसर हैं लीला सैमसन, ठीक है, तो इन्होंने इनके लिए बोला था। और इनके डिसिपल जो रुक्मणी अरुंडेल थी, इनका नाम आपने सुना होगा, ठीक है, Bharatanatyam exponent Meenakshi Sundaram Pillai and later from Rukmini Devi and disciple Lalita, तो इन, इनसे भी इन्होंने डांस सीखा था, ठीक है। मणिपुरी और ओडिसी मेन कथक था। पंडित बिरजू महाराज जो फादर थे, कथक माएस्ट्रो अच्चन महाराज, तो इन सब के नाम भी पता होने चाहिए। बाकी के जो दो आर्टिकल हैं, why China harvest India data, और जो नेक्स्ट आर्टिकल क्या है, in three ordinance the provision that bother protesting farmers, ठीक है, हरियाणा में जो फार्मर्स पे जो लाठीचार्ज हो रहे हैं, क्या क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ये मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी। काफ़ी अच्छे ये आर्टिकल हैं दोनों ही, और बाकी के जो वर्ल्ड न्यूज़ है वो भी देख लेंगे। शुगा जो है जापान के न्यू प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, retains half of Abe's cabinet, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे W T reports proof U S has been breaking international rules, China ने ऐसा बोला है कि 2018 में जो यूनाइटेड नेशंस स्टेट है तो उसने डब्ल्यू टी एफ के जो है अगेंस्ट में जाके जो ग्लोबल ट्रेडिंग रूल्स हैं तो वो चाइना पे इम्पोज किए हैं ना। What the amendments in to aircraft act mean for aviation regulatory bodies, तो ये भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये तीनों जो आर्टिकल है मैं बाद में एक सेपरेट वीडियो इसका बना दूंगी। Thank you, have a nice day and please do like, share and subscribe.